प्रिदेश में तेजी से बढ़ रहे संक्रमण के बीच दुर्ग जिले के हालत बेहत खराब है लगतार कोरोना संक्रमण के संपर्क में अब कोरोना वॉरियर कहलाने वाले पुलीस के जवान भी चपेट में आ रहे है जो की विभाग के लिए चिंता का विशय बन गया है इसलिए आज स्पी प्रशान ठाकू ने पुलीस हेल्प डेस्क का उद्गाटन किया दुर्ग में कोरोना के मरीज लगातार बढ़ रहे हैं रोजाना पंद्रासर से अधिक मरीज मिलने और कई लोगों की मौत होने से जिले में हरकब मचा हुआ है इसे पुलीस विभाग भी अच्छूता नहीं है दरसर जिले में 23 थाने हैं थाने में लगातार फर्यादियों का आना जाना लगा रहता है जिसे कोरोना संक्रमन का खत्रा बना रहता है इसी को देखते हुए जिले के अधिकतर थानों को सील कर दिया गया है तो वही थाना प रिवार में 45 वर से अधिक आयू वाले सदस्यों का स्वास्त परिक्षर कराकर उन्हें टीका भी लगवाया जाएगा और कोविट के प्रती जागरूप करने के लिए काम किया जाएगा आपको बता दें कि कोरोना संक्रमन के शिकार खुद लोगों की सुरक्षा प्रतैनात पुलीस जवान भी हो रहे हैं CSP कार्याले में पदस्थ ASI की कोरोना से हुई मौत के बाद थाने को सील कर दिया गया तता थाने का काम टेंट लगा कर किया जा रहा है साथी सभी थानों में एलर्ट भी जारी कर दिया गया है मकसद यह है कि अभी कोवीट का जो इस्तिती आप लोग देख रहे हैं हमारे पुलिस के जवान लगातार डूटी कर रहे हैं अधिकारी किमान उनमें भी कई में कोवेट की प्रॉब्लम आ रही है तो उनको टेस्टिंग के लिए हम एक ऐसी इस्तिती बना रहे हैं कि यहाँ पर एक चेकिंग का कर रहे हैं साथी हम सभी ठाने और चोक्यों से पुलिस वर्यार के जुकी वेक्सिनिशन हो चुका है उसके अलावा उनके परिवार के सदस्य हैं जिनकी आयूब 45 वर्स से उपर है उनकी सूची मंगा रहे हैं और उसको रेजिस्टेशन करके कमिशन साब ने कहा हैं कि उनका यहां पर हम एक्सिमेशन करवा देंगे साथी हम एल्ट बेस इसलिए बना रहे हैं कि बहुत बार ऐसा होता है कि किसी को प्रॉब्लम आती है उस कंडिशन में वो पून किसी एक अधिकारी के दूसर अधिकारी के तो एक रिजिस्टेशन टाइब को रहे जिनके साथ ऐसा मेडिकल ट्रीटमेंट किया सकता है कई ना कई इसी हास्पिटल में एक पर्टिकुलर कुछ बाहिट सोगरा इनके लिए अलग से हम करवा देंगे आना इन भारत के लिए रवी सेंग की रिपोर्ट दुर्ग जिले में 6 से 14 अप्रेल तक लोगडाउन लगाया गया है इसे लेकर सोशल मीडिया पर एक खबर चल रही है इसमें कहा गया है कि लोगडाउन को 30 अप्रेल तक बढ़ा दिया गया है प्रशाशन ने से लेकर कहा है कि फिलहाल लॉकडाउन को 30 अपरेल तक बढ़ाय जाने का कोई भी निर्णय नहीं लिया गया है इस पर समीक्षा आगामी 12 अपरेल को होने वाली बैठक में लिया जाएगा इससे पूर्व जारी लॉकडाउन की समीक्षा की जाएगी निगम एवं हेल्थ विबाग की अधिकारियों से चर्चा की जाएगी फीड़बैक लिया जाएगा इसके आधार पर ही आगामी दिन में लॉकडाउन को बढ़ाय जाने का निर्णय लिया जाएगा लगाये गए लॉकडाउन में डिलाई के संके दिये जा रहे हैं हालाकि इस तरह इस इस तरह पर इसका खुलासा नहीं हुआ है लगातार परती संख्या को देखते हुए पहले बैंक बंद करने का आदेश जारी किया गया इसके साथ ही ओनलाइन सर्वेस डिलिवरी पर भी रोक लगाई गई फिलाल सुबावा शाम के समय दूद और अकभार बाटने के लिए छूट दी गई है इसके लावा हर जके पर नियमित रूप से जाच की जा रही है आरनाईन भारत के लिए रवी सेन की रिपोर्ट दुर्ग 36 गड़ ही नहीं बलकि देश के कई राजियों में कुरोणा की दूसरी लहे ने जिस तरह से आतंग मचाया है उसे लेकर पूरा देश हलकान है जहाए एक तरफ महरास राजिस्थान, 36 कड़ केरल करनाटक मध्यप्रिदेश में लगातार COVID-19 की बाढ़ सी आ गई है तो मोटो का आकड़ा भी दिल दहलाने वाला है आलम यह है कि 36 कड़ की राजधनी राइपुर में कई जिलों में लॉकडाउन लागो कर दिया गया है कुरोणा की पहली लहर में यह सपस था कि COVID-19 की चपेट में आने वालों को सरदी जुकाम तेज बुखार गले में दर्द सीने में तकलीफ और सांस फूलने की शिकायत होगी लेकिन दूसरी लहर इससे भी बहुत भिन है इस बार पहली की तरह दिक्कते समझ नहीं आ रही है यह सही है लगातार की बुखार में 102 डिग्री या फिर इससे ज्यादा भी हो सकता है वही 10 से 11 दिन तक रह सकता है डायरिया की परिशानी हो सकती है और नुमोनिया जैसे लक्षर भी देखने को मिल रहे है वही कोरोना की इस दूसरी लहर में सबसे बड़ी दिक्कतिया है कि संकमित व्यक्ती की चपेट में आने वाले दूसरे सक्स में ततकाल वायरस अपना सर नहीं दिकाता बलकि शरीर में पूरी तरह से फैलने और रोगी को रोक्त में जकरने के बाद ही जाच में निकल कर सामने आता है तब तक इंसान पूरी तरह से बिमार हो चुका होता है और उसके भीतर सोचने समझने की ताकत तक नहीं रहती इन तमाम बातों को लेकर राधने के निजी अस्पताल के डॉक्टर गिरीश अगरवाल ने सेवा भावना के तहट COVID-19 के इस नए स्टेन को लेकर वीडियो जारी किया है जिसे देखने और बातों का पालन करना हर किसी के लिए हितकारी होगा वैक्सिन के लिए मैं बोलना चाहूंगा आपको वैक्सिन लगाना है ये मत सोचिए कि वैक्सिन आपको COVID के इंफेक्शन से बचाने में मदद करीगी या नहीं करीगी या इस पे इतने सारे भांतियां है ब्रहम है वैक्सिन जरूर लगवाना है, मास्क जरूर पहनना है, फिजिकल डिस्टेंसिन जरूर फॉलो करना है एक बात और दोस्तो, कोविट का मरीज जिसको कोविट का इंफेक्शन हो रहा है, वो बहुत ज़ादा डरा हुआ है लेकिन जब तक उसको COVID का infection नहीं हुआ है तब तक उसके लिए COVID नाम की कोई चीज अस्तित्व में ही नहीं है ऐसा मत कीजिए प्लीज मेरी हाथ जोट से आपसे request है हमारे शहर में मरीजों के लिए bed नहीं है सारे bed फुल हो चुके हैं और ये स्तिती अभी ऐसी भयावय स्तिती बनी रहेगी तो आप COVID होने से पहले डरिए जब COVID हो गया तो आप अपने डॉक्टर को अपने आपको सौब दीजिए लेकिन हाँ जो भी मरीज पहले से इस्ट्रॉइट खा रहे हैं या जो भी मरीज पहले से खुन पतला करने की दवा ले रहे हैं वो उन्हें लगाता जारी रखेंगे वो बन नहीं करेंगे जैसा कि मैंने आप से बताया कि प्रोफाइलेक्सिस एक्सपोशर किसी पेशिट के संक्रमीद मरीज के आप कॉन्टेक्ट में आ गए तो आपको किसी भी प्रोफाइलेक्सिस की जरुरत नहीं है वैसे ही शुरुवात के एक हफ़ते में आपको कोविट के लिए किसी भी दवा की जरुरत नहीं है इंटरनेशनल गाइडलाइन साफ सब कहती है कि चाहे वो डॉक्सिसाइक्लीन हो चाहे वो आईवरमेक्टिन हो चाहे वो हैड्रोक्सी क्लोरोक्वीन हो चाहे वो एजित्रोमाइचीन हो चाहे वो Favipiravir जो की Faviflu के नाम से मिलती है इन सब दवाईयों का इसके इलाज में कोई भी रोल नहीं है आप इसे अगर अपनी सिर्फ confidence, self confidence के लिए false self confidence के लिए खा रहे हैं कि अरे क्या खा लेते हैं कोई फर्म नहीं पड़ता तो आप वो जारी रख सकते हैं लेकिन ये खा के ये मत सोचिए कि मैं इससे ठीक हो जाओंगा या मेरी बिमारी इससे आगे नहीं बढ़ेगी Remdesivir भी अगर आप लगवाते हैं जब तक आप कॉक्सेन के लेवल कम नहीं हो रहा है तो आप बिल्कुल मत सोचिए कि Remdesivir लगवाने से मैं ठीक हो जाओंगा या मेरी बिमारी आगे नहीं बढ़ेगी Remdesivir के बारे में एक बात और में बोलना चाहूंगा जितने लोग Remdesivir लगवार हैं जिनको जरुरत नहीं है वो कृपिया इस बात को ध्यान से सुनिए कि Remdesivir का स्टॉक चतिस गड़ में पिछले एक हफते में दो से तीन वार शॉट हुआ है अब आप ये सोचिए कि जिसको जरुरत नहीं है अगर वो अपनी जित पे Remdesivir के इंजेक्शन लगवा रहा है तो जो जरुरत मन ब्यक्ति है उसके लिए दवा कम पढ़ रही है मेरी आप से हाथ जोड के बिंती है कि अपना इलाज खुद ना करवाया या अपने डॉक्टर के उपर प्रिशर मट डालिए कि मुझे ये इंजेक्शन लगवा दीजिए चौथी चीज इसके बाद जो मैं आपसे बुलना चाहूंगा वो ये है कि एंटीबॉडी लोग एंटीबॉडी टेस्ट इसले कर आ रहे हैं कि मेरा एंटीबॉडी अगर पॉजिटिव है तो मुझे कोविट नहीं हो सकता ये भ्रम है एंटीबॉडी किसके शरीर में कित्ते दिन तक रहेगी क्या एंटीबॉडी वाकी आपको कोविट से बचाव करती है इसके उपर बहुत बड़ा सवाल है वेक्सिन लगवाने के बाद दो शौट आफ वेक्सिन लगने के बाद भी अगर आपके शरीर में एंटीबॉडी की मात्रा अच्छी खासी है उसके बाद भी आपको इंफिक्शन हो सकता है कई मरीज ऐसे भी हैं जिनको दो शौट आफ वेक्सिन लगाने के बाद भी एंटीबॉडी नहीं बन रही है तो एंटीबॉडी के चक्कर में ना पड़े हमारे शरीर में दो अलग अलग प्रकार की प्रतिरोधक छंता होती है एंटीबॉडी जो हम ना पसकते हैं उससे आप नहीं बचेंगे एंटीबॉडी आपके लिए सिर्फ एक फॉल्स मारकर है मैं इससे पहले कि अपनी बात पूरी करूँ मैं एक बात जरूर बोलना चाहूँगा कि कोवीड में सिर्फ और सिर्फ एक फी नंबर का इंपोर्टेंस है और वो नंबर है आपका ऑक्सिजन का लेवल आपकी सिटी स्कैन क्या सिवेरिटी स्कोर इंपोर्टेंट नहीं है